लकड़गंज पुलिस स्टेशन की हद में इतवारी क्षेत्र के एक ज्वेलर्स के लाखों गहने लेकर फरार हुए सराफा दुकान में काम करने वाले नौकर को लकड़गंज पुलिस ने धर दबोचा है। आरोपी का नाम जानभर मंडल बताया जा रहा है। फ़िलहाल आरोपी पुलिस की गिरफ्त में है। जानकारी मिली है कि इतवारी के एक सराफा शोरूम के संचालक ने सराफ जानकारी मिली है कि इतवारी के एक सराफा शोरूम के संचालक ने सराफा दुकानदार गणेश जाना को कुछ गहने दुरुस्त करने के लिए दिए थे। गहनों की कीमत करीब 15 लाख रुपए बताई गई थी। इन गहनों को गणेश जाना ने दुकान में काम करने वाले कारीगर जानभर मंडल को 5 अक्टूबर को ठीक करने के लिए दिए थे। जानभर यह गहने लेकर फरार हो गया। जब सराफा शोरूम संचालक ने गणेश जाना से गहने वापस मांगे, तब आरोपी की करतूत के बारे में पता चला। गणेश जाना ने लकड़गंज थाने में शिकायत दर्ज कराई, पुलिस ने मामला दर्ज किया।
तारीख को पाँच अक्टूबर को हमारे यहाँ पे एक कंप्लेंट दाखिल हुआ है। इसमें फिरियादी जो गणेश जाना है, ये सोने के ज्वेलरी का रिपेयरिंग का काम करता है इतवारी एरिया में। उसके पास बटुक भाई ज्वेलर से कुछ एक चन, कुंदन हार, सोने का कुंदन हार और दो इयरिंग्स ये रिपेयरिंग के लिए आए थे। उसमें ये जो आरोपी है जानबर मंडल, ये फिरियादी के पास रिपेयरिंग का काम करता है तो उसको रिपेयरिंग के लिए दिए थे। उस दिन वो रिपेयरिंग ना करते हुए वही हार और वो इयरिंग लेके आरोपी वहाँ से भाग गया। उसका बहुत ढूँढने के बाद भी नहीं मिला तो पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट दाखिल हुआ था। इसमें इमीडिएट लकड़गंज पुलिस स्टेशन के पीएसआई मसराम, पीएसआई कोरडे और डीबी का स्टाफ ये हरकत में आए। इमीडिएट टेक्निकल तपास करके उसमें एक टीम हमारी मुंबई, नासिक और हैदराबाद के लिए रवाना हो गई। हैदराबाद जाने के बाद में आरोपी का जो अता पता चला और बहुत अच्छा तपास किया तो मालूम पड़ा कि वो बिहार रांची जा रहा है। तो इमीडिएट उसका लोकेशन निकाल के वो ट्रेन में जा रहा है ऐसा मालूम पड़ने के बाद हमने आरपीएफ के इंस्पेक्टर मीना nagpur के इन्हें इत्तला किया, उसका फ़ोटो और बाकी डिटेल्स भेज के। आरपीएफ ने भी बहुत अच्छा सहकार्य करते हुए संबलपुर एरिया में उसको ट्रेन में ही दबोच डाला। उसमें आरोपी मिल गया और उसके साथ में जो चोरी हुआ मुद्देमाल था वो भी मिल गया। आरोपी को अरेस्ट किया है, अभी कस्टडी लिया है और भी तपास चालू है। अभी प्रिलिमिनरी स्टेज में तो वो बता रहा है कि वो मालिक के पास कुछ पैसा बाकी था, वो पैसा नहीं दे रहा था, इसके लिए उसने चोरी किया, ऐसा अभी प्रिलिमिनरी स्टेज पे बता रहा है, लेकिन उसके बारे में तपास चालू है।
पश्चात फरार आरोपी जानभर मंडल को दूसरे राज्य से लकड़गंज पुलिस ने जीआरपी की मदद से गिरफ्तार किया है। यह सराहनीय कार्रवाई करने के उपलक्ष्य में चित्रांश कायस्थ समाज बहुउद्देशीय संस्था की ओर से कार्रवाई में शामिल डीबी पथक और पीआई का शॉल श्रीफल देकर सम्मान किया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ प्रकाश, BCN news nagpur.